सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बता सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का बुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाईं प्राप्त करा सकती अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रुवत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कम्प्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने हेदू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो यह मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा, क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ हाँ, इंटरनेट के जरिये ये सभी सुविधाएं आप अपने गाव में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट के सुविधा मुबाइल फोन तर भी उप्लब्द है, क्या यह सत्य है? हाँ, रोहन, न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अत्वा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं यह सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, क्या आप मुझे गंप्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिलकुल रोहन, कृपया बैट जाईए मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ बाकी आप लोग भी बैट जाईए जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है जिसका उप्योग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वप्रसंसकरण के लिए किया जाता है कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वह मित्रों से जुड़ा जा सकता है रेल टिकट बुक कर आई जा सकते हैं, बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है, सूचनाएं एक अत्रित की जा सकती है खेल खेले जा सकते हैं, गाने सुने जा सकते हैं और सिनेमा पिच्चर देखी जा सकती है अब हम कम्प्यूटर वह उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं प्रदर्शित कम्प्यूटर दो भागों में विभाजित होता है हाड़वेर और सॉफ्ट वेर कम्प्यूटर वह उससे जुड़े सभी उपकर्णों को हाडवेर कहते हैं किसी कार्य को पूरा करने के लिए कम्प्यूटर निर्देशों की जिन समूह या समूहों का पालन करता है उन्हें सॉफ्ट्वेर कहते हैं आपका मतलब है कि स्क्रीन पर दिखने वाले सभी आइकन्स सॉफ्ट्वेर होते हैं हाँ रोहन, सॉफ्ट्वेर कम्प्यूटर में प्रोग्राम होते हैं जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे कम्प्यूटर बनता है कम्प्यूटर के तीन अंग होते हैं पहला, Input Device दूसरा, Processing Device तीसरा, Output Device जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक, उसी तरह कम्प्यूटर में डाटा भरने निर्देश अत्वा सूचनाई संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है इन चित्रों को देखो ये कुछ Input Devices हैं जिनका प्रयोग कम्प्यूटर में होता है ये Input Device निमन है Pen Drive, Mouse, Keyboard, CD, Microphone Keyboard और Mouse प्राथमें एक Input Devices है यह बिल्कुल Typewriter के Keyboard की तरह दिखता है हाँ, इसमें कुछ अतरिक बटन अवश्य है सामाने Keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते है क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले किया जाता है अंक बटनों की सहायता से क्यालकुलेटर की भाती कम्प्यूटर में अंक भरे जाते है Navigational बटन मार्ग दर्शक बटन होते है जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते है प्रोग्राम में Page Up बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में Page Down बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में end बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनिय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों insert बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलेट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं और मिटाता है बैक स्पेस बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर, अक्षर, बाई और मिटाता है ये चार बटन किस काम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है। क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो। यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं। यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिश्ट किये गए विशेश कार्य को निश्पादित करते हैं। ज्यादतर प्रोग्रामों में इसके बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है। Control और Alternate Button क्रिया परिवर्थन बटन है, जो ज्यादतर प्रोग्रामों में विशिष्ट कारे और माउस की क्रिया को या तो परिवर्थित कर देते हैं, या तो बढ़ा देते हैं. Window Button Windows के Start Menu को सक्रिय कर देता है. यह बिल्कुल वैसे ही होता है, जैसे की Task Bar के Start Button पर क्लिक करने से होता है. अब तक हमने Keyboard के विभिन बटनों के बारे में सीखा, अब हम Mouse के बारे में सीखते हैं. Mouse एक दिखाने, निर्देशन करने वाला यंत्र है, जिसका प्रयोग Computer Screen पर दिखने वाले विशे, आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है. आप देखेंगे कि जैसे ही Mouse चलाया जाता है, वैसे ही Mouse चलाया जाने की दिशा में एक छोटा तीर Screen पर चलता है. इस तीर को Pointer कहते हैं. Pointer की सहायता से Computer को प्रक्रिया के लिए Data वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं. Mouse पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन. Mouse के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है, जिसकी मदद से प्रलेक या Document और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है. ये Mouse द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं. Mouse के बाया बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है. Mouse के बाया बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया जा सकता है. माउस के दाएं बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मिनू खुलेगा घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है फिर computer की memory या RAM में संरक्षित की जाती है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूं को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिनाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं Monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है Monitor screen है जिसका प्रयोग आउट्पुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है Monitor दो तरह के होते हैं Cathod Ray Tube और Flat Panel Display Printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे Soft Copy कहते हैं और उसे चापकर निकालता है जिसे Hard Copy कहते हैं Computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को Soft Copy कहते हैं तथा उसे के चपे हुए को Hard Copy कहते हैं Printer तीन तरह के होते हैं Inkjet Printer, Laser Printer और Dot Metrics Printer Speaker एक Output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं Speaker के बिना हम गाने अत्वा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते Headphone कम्प्यूटर से आवाज आउटपुट देता है ये Speaker की तरह कोते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है वह Output डिवाज सों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में बारे में जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्यक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह कम्प्यूटर डाटा संचित करता है जिसे Computer Memory कहते हैं Computer की Memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य Memory और दुटियक Memory मुख्य प्राथमिक Memory बहुत तेज है इसे RAM कहते हैं इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है Computer की गती RAM पर निर्भर करती है Data और निर्देश मुख्य Memory में संचित रहते हैं जहां से ये Process कर Result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह Memory होती है जहां सारे प्रग्राम संचित किये जाते हैं Computer की गती RAM पर निर्भर होती है Cache Memory वह Memory है जो RAM का अंग होती है और Processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग Processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक Memory सीमित होती है इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए दुवित्यक मेमरी का प्रयोग करते हैं चुकि Computer दुवित्यक मेमरी पर सुरक्षित डाटा को सीधे Process नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो दुवित्यक मेमरी की तरह कारे करती है Pen Drive, Hard Disk और DVD तो एक Computer डाटा को बने मेमरी में कैसे सुरक्षित करता है Computer सभी सुचनाएं केबल दो अंकों जीरो और एक में संचित करता है एक अकेली binary digit अर्थात एक अथवा एक जीरो को बिट कहते हैं आट बिट्स के ग्रुप को एक बाइट कहते हैं इस सार्णी को देखो इसमें बिट्स और बाइट्स के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और हार्डवेर को नियंतरित करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं सौफ्ट्वेर कहलाते हैं सौफ्ट्वेर प्रोग्राम्स निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो कंप्यूटर को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है Software दो प्रकार के होते हैं Application Software और System Software Application Software वो प्रग्राम होते हैं जो उप्योग करता को कंप्यूटर में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw Application Software के उदाहरन है जो प्रग्राम कंप्यूटर हार्डवेर से सीधे जुड़े होते हैं System Software कहलाते हैं कंप्यूटर चलाने के लिए आपको एक Operating System की आवश्यक्ता होती है जो एक System Software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस Activity में भाग लेते हैं गिता ये सब रुचिकर है मैंने पहले कभी भी Computer नहीं चलाया है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि Computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको Computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ ये है Monitor है ये है टेलिविजिन की तरह है और इसकी स्क्रीन पर आउटपुट देखा जाता है ये है System Box है इसमें Central Processing Unit अर्थात CPU होता है ये है CPU ही Computer का मुख्य दिमाग होता है ये है Keyboard और Mouse है ये हैं दोनों Input Device हैं जिसके द्वारा Computer में डाटा भरा जाता है Computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए तब System Box के बगल में Monitor रखिए System Box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाईसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिनें Port कहते हैं अब इस तरह से Monitor सिस्टम से जोड़ा जाता है System Box Video Port को VGA Port कहते हैं इससे Monitor को जोडने वाले तार को VGA केबल कहते हैं VGA केबल के एक सिरे को सिस्टम के VGA Port से तथा दूसरे को Monitor से जोड़ा जाता है Keyboard दो प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector अथवा USB Connector Keyboard को Connect करने के लिए उसके Connector को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है Mouse तीन प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector, USB Connector अथवा Serial Connector Mouse को Connect करने के लिए उसके Connector को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप प्रिंटर को जोड़ना चाहते हैं तो उसके कनेक्टर जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर पोर्ट अथवा USB पोर्ट को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ दें अब हम कम्प्यूटर को बिजली के में बोर्ट से कैसे जोड़ सकते हैं कम्प्यूटर दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है एक बिजली सप्लाई तार को सिस्टम यूनिट के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को मॉनिटर के पोर्ट से प्लग करें। उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या UPS से जोड़ें। क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि कम्प्यूटर को कैसे जोड़ते हैं? बिल्कुल, कम्प्यूटर चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले सिस्टम यूनिट वह मॉनिटर दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें तब सिस्टम यूनिट का पावर बटन दबा कर उसे चालू करें वह मॉनिटर का पावर बटन दबा कर उसे चालू करें अब कुछ खशन इंतिजार करें और देखें कि मॉनिटर पर डिस्प्ले आने लगा है इसे बूट स्क्रीन कहते हैं दीरे दीरे सभी software लोड हो जाएं तो computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता पहली बार न केवल computer को देखा है बलकि उसे चालो करना भी सीखा है हाँ, computer के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें mobile phone वो tablet के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि mobile phone वो tablet कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाहता हूँ हं, पहले हम mobile phone वो tablet के विभिन अंगों, कार्यों वो उप्योगों के बारे में चानते है जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंत्र है जिससे आप call कर सकते हैं call प्राप्त कर सकते हैं, वो message लिख कर भेज सकते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक मुबाइल फोनों में कई तरह की विशिष्टाएं होती हैं, जैसा की इंटरनेट, खेल, कैमरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह फोन स्मार्टफोन कहलाते हैं, कुछ मुबाइल फोनों में दो-दो सिम कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं, फोन के विभिन अंगों को देखें, गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं, बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला फोन को स्विच आफ कर दें और पीछे का कवर निकाल दें, उसके बाद फोन की बैटरी निकाल दें, तब सिम खांचे में सिम डाल दें, अंत में बैटरी वक कवर पुनह लगा दें और फोन को चालू करें, धन्यवाद गीता, मुझे फोन की बैटरी चार्ज करने में भी समस्या होती है, चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला चार चार्जर को फोन में लगाएं, कुछ समय बाद जब मुबाइल बैटरी फुल दिखाए, तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें, मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक वो अनॉक कैसे किया जाता है, हमें बटनों को लॉक क्यों कर चाचा जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूं तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है फोन लॉक करने के सिलेक्ट मेन्यू पर जाईए और स्टार बटन दबाईए अब यह लॉक कैसे खुलेगा इसे खोलने के लिए फोन का अनल मोबायल के विशेषताएं देखने के लिए पहले मीनू आइकन चुएं या मेनू बटन दबाएं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पड़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं पुनहा आरंभ में जाने के लिए होम चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं तब गैलरी खोलने के लिए खिसक कर गैलरी पर जाएं जहां पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छा अनुसार टोन का चयन कर सकते हैं टाच स्क्रीन फोन रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया पहला होम आइकन को चुए फिर मिनू आइकन को चुए फिर परसनलाइजेशन सेटिंग आइकन को चुए फिर सेटिंग आइकन को चुए फिर प्रोफाइल सेटिंग आइकन को चुए तब रिंग टोन या आइकन को चुए, तब रिंग टोन की सुची में खिसक कर अपनी इच्छानुसार रिंग टोन चुने, तब ठीक ओक्रिया से आप स्वेम कर सकते हैं, बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने, फिर अलाम घड़ी उसके पश्चात अलाम का समय सेट करके सेव चुने, फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं, यदि आप अलाम को दोहराना चाहते हैं, तो चैन के विकल्प में जा दोहराना, फिर दिनों का चैन, कर संपन्न चुने, टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं, पहले मेनू को चुएं, तब घड़ी को चुएं तब अलाम को चुएं, अलाम का समय सेट करके सेब चुने दीदी, क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ जरूर, मैं अभी बताने ही वाली थी, टाबलेट एक कॉंपेक्ट डिवाइस है, जो एक स्मार्टफोन अत्वा, एक लाप्टॉप, अत्वा कम्प्यूटर की तरह है आजकल टेबलेट अपने सुविधा जनक आकार और फीचर के सरल उप्योग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए हैं इनका उप्योग हम इंटरनेट पर ब्राउजर, मेल चेक करना, डाउनलोड और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कुछ हैं बुकलेट टाबलेट पीसी का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्पले होता है, और इसकी कारेप्रनाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्टवेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है, कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक घुमाया भी जा सकता है Hybrid Tablet में Slate और Convertible Tablet दोनों के सबसे अच्छी विशेशताएं सम्मिलित होती है, Hybrid Tablet अलग हो सकने वाले कीबोर्ड के साथ आते हैं, जो की दिये गए स्लॉट के जरिये Slate PC में जोड़ कर Tablet PC में बदले जा सकते हैं एक Rugged Tablet उन उपयोग करताओं के लिए अच्छा है, जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं, इनकी अंदर की Hard Drive जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउँ बनाता है यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपयोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए, जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं? इन चर्णों का अनुसरन करो, पहला केबल को चार्जिंग हेड में लगाएं और प्लग को स्टांडर्ड AC पावर में लगा दें, डिवाइस अपने आप चार्ज होने लगती है, डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए, डिवा इसको बंद करने का सही तरीका क्या है? जब आपको डिवाइस बंद करनी हो, तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें, पहले पावर बटन को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें, तब टाबलेट को बंद करने के लिए मेनू खुलने पर दिखाई देगा, तब पावर ओफ टच कर डिवाइस को बंद करें, एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मेनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है, आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकट फोल्डर को जोड करके कस्टुमाइज कर सकते हैं, अतिरिक्त डिस्प्ल में भाग लेते हैं।